सम परिस्थिति आ जाए, ऐसा लग रहा है कि आपने पशुपति व्रत कर लिया, सोमवार की अष्टमी का प्रयोग कर लिया, मैंने शंकर जी की आराधना कर ली, तो वो भी विषम परिस्थिति चल रही है, अभी तक कोई सुधार आने को तैयार नहीं है। तब शंकर जी के मंदिर में जब बेलपत्र चढ़ाने के लिए आप जाएं, तब प्रयास करिएगा कि बेलपत्र को, अशोक सुंदरी का स्थान सबको मालूम है ना? बोलो जम के बोलो जरा, मालूम है सबको? अशोक सुंदरी वाली जगह पर बेलपत्री को डंडी वाली जो जगह है जहां से पानी बहकर जाता है उधर रखना है। उसी बेलपत्री को वापस उठाना है। शिव जी के शिवलिंग पर जब बेलपत्री रखो तो डंडी का भाग, आप यहां बैठे हो तो डंडी का भाग पीछे की ओर होना चाहिए। शिवलिंग जैसे ये है तो डंडी का भाग पीछे की ओर, उसको रखकर 7 लोटा जल भगवान शंकर पर समर्पित कर दीजिए, अपने भाव को रखते हो। अगर विषम परिस्थिति चल रही है, आपने पशुपति व्रत कर लिया, सोमवार की अष्टमी का कर लिया, उसके बाद भी कार्य नहीं हो रहा, अटक रहा है किसी कारणवश, कोई फाइल मोटी है, थोड़ा समय लग रहा है, तो 7 लोटा जल का प्रयोग करें। धीरे धीरे 7 लोटा जल शिव जी को बाल्टी में भरकर ले जाएं अपने घर से। 7 कलश जल शिव जी को समर्पित करना है और समर्पित करने के बाद उस बेलपत्री को वापस अपने ही घर पर लेकर आ जाना है। 11 दिन 21 दिन उसको रखो, फिर उसका विसर्जन वापिस किसी नदी, सरोवर, तालाब या वृक्ष के नीचे कर दीजिए। बाबा हाथ पकड़कर बाहर निकाल ही देगा। परिस्थिति अगर बहुत विचित्र, विषमता, बहुत विषम परिस्थिति में उस जगह पर इसका प्रयोग कर सकते।
श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। साथियों, सारे ही उपाय कर लिए तब भी तकलीफ, कष्ट, रोग नहीं जा रहे हैं, तब आप इस उपाय को जरूर और जरूर करें। विषम परिस्थितियों से बाहर निकाल देता है यह उपाय। बस एक बेलपत्री लेकर के जाना है, 7 लोटा जल एक बाल्टी में या किसी बड़े पात्र में 7 लोटा जल घर से लेकर के जाएं। फिर अशोक सुंदरी माता के स्थान पर बेलपत्री रखें, डंडी का मुख जलाधारी के बाहर, और वहां जल नहीं चढ़ाना है। बेलपत्री को उठा करके शिवलिंग पर चढ़ा देनी है। बेलपत्री का मुख, जो डंडी का मुख रहेगा, वह अपने विपरीत दिशा में रख करके जल समर्पित कर दे। सातों लोटे एक साथ, एक लोटा चढ़ाया, दूसरा लोटा चढ़ाया, तीसरा, इस तरह से सातों लोटे जल चढ़ा दे। अपनी कामना बोलें, भगवान से विनती करें, बेलपत्री उठा करके ले करके आ जाए। अपने उस बेलपत्री को अपने घर सुरक्षित स्थान पर रख दें। 10 से 11 दिन अपने घर रहने दें और वापस उस बेलपत्री को स्वच्छ पानी में विसर्जन करके आ जाएं। बाबा कामना जरूर सुनता है, वो तो भोले भंडारी है, सबकी सुनता है, तो जरूर हमारी भी सुनेगा। विषम परिस्थितियों से बाबा कैसे भी बाहर निकालेगा, पर निकालेगा जरूर। चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें। हर हर महादेव।